नमस्कार, The Credible History पर आपका स्वागत है और आज से हम आपकी एक बड़ी शिकायत दूर कर रहे हैं अक्सर कमेंट्स में और बाकी यार्दोस भी कहते हैं इस बात को कि हमारे चैनल पर Modern History और कश्मीर पर तो बहुत कुछ है लेकिन Medual History पर कुछ नहीं है मध्यकालीन इतिहास, मुगलों का इतिहास इस पर हम अक्सर बात नहीं कर पाते हैं तो हमने बात की डॉक्टर रुचिका शर्मा से रुचिका शर्मा एक इतिहासकार है, पिएजडी है दुनिया के नामी जर्नल्स में उनके लेक छपते रहते हैं और मध्यकालीन इतिहास की एक्सपॉर्ट है उनसे हमने गुजारिश की कि हमारे हाँ एक शो करें जिसमें मध्यकालीन इतिहास पे जितने तरह के फेक न्यूज फैलाए जाते हैं उनको क्लियर करने की कोशिश करें, वो तयार हुई है और उनका पहला शो, हिस्ट्री क्लिनिक का पहला शो हमने नाम दिया है उसको हिस्ट्री क्लिनिक, हिस्ट्री की जो गंदगी है उसको साफ करने के लिए हिस्ट्री में जो रोग पैदा कर दिये गए हैं उनको दूर करने के लिए और जो पहला वीडियो वो लेकर आई है वो वीडियो है मुगल हरम के बारे में सुना तो आपने भी होगा मुगल हरम के बारे में बहुत कुछ और उसको ऐसे पेश किया जाता है जैसे वो ऐशो अयाशी का अड़ा था और मुगल काल में औरतों के सिती बहुत खराब थी आज बाकाइदा सोर्सिस के साथ बताएंगी हमको डॉक्टर रुचिका शर्मा कि मुगल हरम असल में क्या थे देखते रहिए TCS देखते रहिए History Clinic और यहाँ पर इतिहास और वरतमान की तमाम सारी गंदगियों को तमाम सारे फेक नियूस को बड़े तसली बख्स तरीके से दूर करने की गारेंटी दी जाती है सबसे पहला मित मुगल हरम का ओवर्टली सेक्शुलाइस्ट होना यह मानना की मुगल हरम सिरफ एक प्लेजर प्लेस था अकबर की दौस हजार बीवियां थी यार फैका तो थोड़ा लिहास से करा करें जेजवित की इमाजिनेशन में मुगल बाच्शा फुल ओरियंटल स्टाइल अयाश थे जिसकी सेक्डों बीवियां थी और वो हर वक्त विलासींता में डूबा रहता था क्या 10,000 स्ट्रॉंग था मुगल हरम एक ओवर्टली सेक्शुलाइस्ट अटरली डिबॉचरिस प्लेस जलालुदीन अकबर की 300 बीवियां थी अबुल फजल मुगल बादशा अकबर के कोट क्रोनिकलर अपनी अकबर नाव में बताते हैं कि अकबर के हरम में 5000 औरते थी उन्हें तो इंटरस्ट था इस बात में कि शाजहां अपनी बेटी के साथ एक इंसेस्ट्रिस लेसं में है अच्छा तो क्या ये सब औरते इंविसिबल थी क्लॉइस्टर थी महल की चार दिवारी में बंद थी चौथा मित यही है हेलो हेलो रमशकार मैं हूँ डॉक्टर उजिका शर्मा मैं पेशे से एक इतिहासकार हूँ और इतिहास की टीचर भी हूँ और ये है हिस्ट्री क्लिनिक हिस्ट्री क्लिनिक में हम इतिहास के नाम पर पहलाए गए जूट का जमकर इलाज करेंगे और आज हम इलाज करेंगे मुगल हरम के चार बड़े जूट का ऐसा अकसर माना जाता है कि मुगल हरम एक pleasure place था जहां सिर्फ मुगल पाच्छा की wise रहती थी एक overtly sexualized and utterly debaucherous place लोग अपनी सारी salacious fantasies में मुगल हरम को ही imagine करके जी रहे हैं शा जहां और उनकी बीटी जहा नारा की incestuous relationship भी invent हो चुकी है ऐसा प्रतीत होता है जैसे ओड़तें मुगल हरम में सिर्फ एक pleasure object ही उनके कोई और roles और responsibilities ही नहीं थे उनकी कोई और achievements ही नहीं थे दूसरे तरफ ये भी धारनाए हैं कि मुगल हरम invisible था, cloistered था यानि ओड़तें बस चार दिवारी के बीच ही बंद रहती थी लोगों की fantasies में तो मुगल हरम का size भी काफी exaggerated बताया जाता है अकबर की दौस हजार बीवियां थी यार फैंका तो थोड़ा लिहास से करा करें ये myth आए कहां से लेकिन? foreign traveler accounts है खास करके Portuguese, French और Italian traveler accounts trail purposes के लिए Portuguese गुजरात कोस्ट पे आए और अपने साथ Jesuits भी लाए कौन थे Jesuits? Society of Jesus के followers जो Ignatius Loyola ने बनाई थी और Catholicism का एक sect भी है ये लोग 16th century में जब मुगल बाद्शा अकपर रूल कर रहे थे तब आए और इनकी travels की दास्ता इनकी मुगल empire पे observations वगेरा अपने journals में लिखी और इनके journals का अधिकांश focus for some reason मुगल हरम पर था ताबर तोड judgment की नजर से दिखा गया मुगल हरम को इन accounts में और कुछ jealousy से भी Christian morality जो लाद दी थी मुगल हरम पे फिर mis reporting का भी काफी दोश रहा Jesuits को ना तो यहां की भाषा पढ़ने आती थी ना बोलनी solidly limited understanding ना केवल फार्सी की बलकि उस समय भारत की और भी भाषाओं की और यही accounts धाईसो साल बाद भारत पर राज जमाए अंग्रेजी शासकों ने इस्तमाल किये मुगल हरम के बारे में लिखने के लिए अंग्रेजों द्वारा मुगलों को दिया हुआ rich, debauchrous और violent होने का stereotype भी Jesuits account से ही mail खाता था तो उन्होंने without any critical analysis इन accounts को अपना लिया और मुगल हरम का इतिहास कहके चेप दिया खैर colonial history और critical analysis का दूर्दू तक वैसे भी नाता तो है ही नहीं पर अब तो कोई reason नहीं है कि हम मुगल हरम के इतिहास को अच्छे से ना समझ पाए लेकिन अब भी अंग्रेजों द्वारा पहलाए गए मुगल हरम के myths सब जगा मिलते हैं और काफी dangerous भी है क्योंकि ये एक communal मानसिक्ता को बढ़ाते हैं पर उससे भी ज़ादा ये मुगल हरम की ओरतों के इतिहास को छुपाते हैं जिसको सामने लाना बेहत ज़रूरी है खासकर कि तब जब एक ओरत नहीं मुगल हरम के इतिहास के बारे में लिखा हो तो तो आएए चार बड़े मुगल हरम की मिट्स को बस्ट करते हैं सबसे पहला मिट मुगल हरम का overtly sexualized होना ये मानना कि मुगल हरम सिर्फ एक pleasure place था जेजुट्स की imagination में मुगल बाच्शा full oriental style अयाश थे जिसकी सेंक्डों बीवियां थी और वो हर वक्त विलासींता में डूबा रहता था फादर मॉंसरट एक जेजुट प्रीस्ट लिखते हैं कि जलाल दिनस यानि जलालुदीन अकपर कि तीन सो बीवियां थी मुगल बाच्शा जहांगीर के समय में आए टॉमस कॉरियाट एक इंग्रिश ट्रावलर के हिसाब से जहांगीर अपनी बॉडी के लिए यानि प्लेजर परपसेज के लिए हजार औरते रखते थे ट्रिवर्निया और बर्निया 17th सेंचुडी के फ्रेंच और इटालियन ट्रावलर्स respectively जो शाजहां के समय में हिंदोस्तान आए एक इंसेस्टूस रिलेशनशिप बताते हैं शाजहां और उनकी बड़ी बेटी सभीहत अलजवान जहानारा के बीच में जहानारा के मदर मुम्तास महल के गुज़त जाने के ठीक बाद यह इंसेस्ट वाला मित बर्निया के अकाउंट से खूबहू कॉपी कर दिया गया 20th century में अंग्रेज ओफिसर स्टैनली लेनपूर द्वारा उनकी किताब में और इसी लिए आज भी फेमिस है सबसे बड़ी यहां misunderstanding यह है कि मुगल हरम सिर्फ मुगल बादशाओं की बीवियां से ही लैस था या फिर उनके साथ necessarily किसी physically intimate relationship में थी यह misunderstanding हरम वर्ड और उसके concept को ना समझ पाने से हुई हरम का मतलब होता है sacred, pure, chaste, पवित्र और हाला कि considering women as pure is deeply patriarchal यह हरम के concept पे रोशनी जरूर डालता है हरम में बादशाओं की wives ही नहीं, उनकी mother, grandmothers, foster mothers, यानि दाई-ma, उनकी sisters, aunts, female cousins, यह सब भी शामिल थी emperor की बीवियों के अलावा हरम में फिर मुगल बादशाओं की महल की वो सारी औरते आ जाते हैं जिनके साथ उनका कोई भी रिष्टा था इसके साथ-साथ इन wives, mothers, foster mothers की maidservants और ladies in waiting भी हरम का ही हिस्सा थी जिनका कोई खास relationship नहीं था emperor से except for being the emperor's subject हरम का हिस्सा खाजसरा भी थे basically eunuchs जो हरम की रखवाली करते थे और हरम की senior ladies को serve भी करते थे in fact अकबर के जमाने में हरम का chief officer नाजिरे महल एक खाजसरा ही थे हरम का काफी important हिस्सा था children बाच्छा के खुद के बच्चे बलकि उनकी sisters के भी बच्चे उनकी foster mothers के बच्चे जिनको पूरा हरम मिलकर पालता था इस हिसाब से हरम का शायद सबसे least important aspect था pleasure का अबुल फजल मुगल बाच्छा अकबर के court chronicler अपनी अकबर नावें बताते हैं कि अकबर के हरम में पाँच हजार और थे थी और इन सब को separate apartments मिलते थे और हरम में अपने ओधे के हिसाब से salaries भी हरम में seniority काफी माइने रखती थी the oldest women were head of the haram कुल बतन बेगम जो की बाबर की बेटी और हुमाईउं की बहन और अकबर की आंट यानि बुआ भी थी उनकी किताब हुमाईउं नामा से हमें पता चलता है कि बाबर और हुमाईउं हरम के oldest members यानि उनकी grandmother senior aunts और mothers को नियम से विजिट करते थे और उनके साथ सबसे सादा समय बिताते थे ये औरतें राजपाट की working से काफी familiar थी तो अकसर राजा इनसे अपनी political समस्याओं का हल discuss करने आते थे तो ये तो clear हो गया कि हरम सिर्फ king की bodily pleasure के रिए नहीं था तो फिर हरम में women का role क्या था इसी से आया है दूसरा मित कि मुगल हरम में औरते बस king को pleasure करती थी और कुछ भी नहीं obviously गलत हरम की senior ladies ना केवल बाच्छा को political matter में advice करती थी बलकि ace negotiators भी थी मुगल बाच्छा हुमाईयों की बुआ यानी उनकी पतनलांट खान जादा उनी को ले लीजे जिनोंने हुमाईयों की उनकी बगावती भाईयों से सुले करवाई emperor के कहने पर मुगल हरम की ladies administration भी समालती थी जैसे की हामिदा बानु बेगम जो की अकबर की मदर थी उन्होंने अकबर के request पे ही दिल्ली प्रोविंस की इंचार्ज बनी जब अकबर काभूल गए थे एक political conspiracy को suppress करने fascinatingly ये बात हमें Jesuit father Montserrat के account से भी मिलती है लेकिन ये details अंग्रेजों की नजर से बच गई क्योंकि इस बात में शायद उन्हें interest ही नहीं था उन्हें तो interest था इस बात में कि शाजहां अपनी बेटी के साथ एक incestuous lesson में है जहानारा अपनी मा की मौत के बाद मुगल हरम की काफी popular lady थी और powerful भी उन्हें पाच्छा बेगम का title मिला जहानारा की power से ये बजार का उसिप आई incest की निकला मनुची सत्रवी शताबदी के एक और इटालिन शावलर इस incest मित को सिर्फ बजार का उसिप बताते हैं जिसमें कोई चुथ ही नहीं है ये मित पित्र सत्ता यानि पेट्रियाकी की एक पावर्फुल औरत को ना समझ पाने की वजा है जहानारा की power उनकी wealth से थी वो सूरत में चल रहे international trade में काफी हिस्सा लेती थी और उनकी ship साही भी trade expeditions पे भी जाती थी इनी revenues से फिर जहानारा ने चान्नी चौक जैसा market भी बनवाया जिसके बीच में यमना के एक छोटा सा candle भी बहता था जिसे paradise canal यानी नहरे भेष्ट भी कहा जाता था gossip इससे भी आती है कि जहानारा ने कभी भी शादी नहीं की जो कि मुगल लेडिस के लिए काफी unprecedented था जहानारा फिर हर तरीके से एक unique औरत थी और unique औरतों को समझने में अकसर पेट्रिया की चूक तो करती ही है जैसे कि नूर जहा को हुई समझने में हुई नूर जहा जहांगीर की 18th और last wife उनको भी पाच्छा बेगम का टाइटल ही मिला था नूर जहांगीर की illness के समय मुगल सल्तनत का भार समालती थी जहांगीर अपने मेंवाज जहांगीर नावा में लिखते हैं कि वो नूर जहां पर पूरा भरोस्ता करते थे नूर जहां ने फर्मान भी जारी किये और अपने नाम के coins भी issue किये इसके अलाबा वो एक fashionista भी थी उन्होंने किनारी silver lace, badla जो की silver brocade है और पंच्च्टोलिया भी इजाद किया जिसका weight सिरफ 5 तोलिक था और भारी ओर्णी से हलका भी था comfort भी और fashion भी जहां नारा और नूर जहां दोनों अव्वल धर्जे की writers भी थी उनकी अर्भी और फार्सी पर बढ़िया कमाण थी वो शायद इसी लिए क्योंकि मुगल हरम में तालीम का पूरा प्रभन था ट्यूटर्स को आतुन मामा कहा जाता था हरम की लेटीज पेंटिंग भी कर सकती थी सहीफा बानू बेगम और निनी बानू वो rare female मुगल पेंटर्स में से एक है जिनकी पेंटिंग्स हमारे पास आज भी मौजूद है औरंग जेब पोही ले लिजे उनकी सबसे बड़ी बेटी जेब उननिसा बेगम तगडी स्कॉलर थी और पोईट्री का शौक भी रखती थी जिसके चलते औरंग जेब ने उन्हें फार्सी के मशूर पोयट मुल्ला साइद मजंदरानी के यहां नजम की तालीम लेने के लिए भेजा जेब उननिसा ने इसके साथ साथ आस्ट्रोनमी और माथमाटिक्स की भी तालीम ले और कलिग्रफी में आर्ट ओफ राइटिंग उसमें भी माहिर थी स्कॉलर्स, टीचर्स, अड्मिस्ट्रेटर्स, नेगोशियर्टर्स, पोयट्स, फैशनीस्ता, बिल्डर्स और ट्रेडर्स होने के अलावा बादशा की सेक्योरिटी की पूरी जिम्मेदारी भी हरम पे ही थी जब वो हरम के किसी भी लेडी को विजिट करने आते थे तब विमिन गाद्स ही अपने वेपन से लैस उनकी रक्षा करती थी अबुल्फजल के हिसाब से विमिन गाद्स ही अकपर के खापका यानी उनकी रेस्टिंग अपार्मेंट्स को गाट करती थी अब भई इतनी सारी जिम्मेदारियां होंगी तो मुगल हरम काफी बड़ा तो होगा ही ना तीसरा मित ये है कि मुगल हिरम का एक exaggerated number था क्या 10,000 strong था मुगल हरम? Obviously not पर मुगल हरम का size जैसे कि अकपर के समय में 5,000 strong इसलिए था क्योंकि matrimonial alliances से आई औरते अकसर अपने साथ अपनी trusted maids और friends को भी लाती थी जैसे कि अकपर की राजपूत wives जो अपने साथ अपनी slave girls भी लाती थी और singers और dancers भी अब एक wife अपने साथ 50 से 60 औरते लाएगी तो हरम तो बड़ा होगा ही ना अच्छा तो क्या ये सब औरते invisible थी? cloistered थी? महल की चार दिवारी में बन थी? चौथा मित यही है मुगल हरम बाबर और हुमाईयों के समय में emperor के साथ move करता था यानि कि अगर emperor एक long expedition पे जा रही हो तो उनका हरम भी उनके साथ travel करेगा ये constant movement सब औरतों के लिए safe नहीं थी? खास करकि child bearing यानि pregnant औरतों के लिए उस समय में rail और हवाई जाहाज भी तो नहीं थे? on foot जाएए या on horses? इसे के मद्दे नजर अकपर ने हरम को एक stability दी फतेपुर सीकरी में जहाँ पर उन्होंने अपने हरम की औरतों के लिए एक fixed apartments बना कर अपनी औरतों को एक separate apartments दी अब अकपर के expeditions पे उनके हरम को जाना ज़रूरी नहीं था पर क्या इसी से हरम cloister भी हो गया? अकपर के जमाने में ही उनकी famous बुआ गुलबदन बेगम हुमायो नामा की writer ने उनको escort करना चाहा लेकिन गुलबदन ने साफ मना कर दिया फिर नूर जहां hunt पे अकसर जाया करती थी जहांगीर के साथ जहांगीर के हिसाब से वो इतनी बड़िया शिकारी थी कि उन्होंने 6 shots से ही 4 tigers का शिकार कर दिया था तो ऐसा कहीं नहीं प्रतीत होता कि women banished थी हरम में invisibility के curse से अपने shock के लिए या अपनी तालीम के लिए वो कहीं भी आ जा सकती थी जैसे की जेबुन निसा गई थी नजब की तालीम लेने लेकिन हरम लाइफ पूरी आसान भी तो नहीं थी childbearing was not easy खासकर की तब जब medical facilities ना के बराबर थी high maternal mortality rate था और infant mortality भी miscarriages, losing a child से जो depression होती वो अलग पर ये सिरफ मुगल हरम की ही परशानिया नहीं किसी भी हरम की ही रही होंगे important बात ये है कि औरतों की किसी भी history को देखें तो पितर सत्ता को ना भूला करें of course पितर सत्ता थी और आज भी है लेकिन जैसे आज भी औरते इस पितर सत्ता में survive करती हैं और अपने हक के लिए हर दिल लड़ती हैं वैसे ही इनों नहीं भी किया अपने तरीके से अपना सा इन्खलाब and this was just an attempt to highlight that आपको ये एपिसोड कैसा लगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेर भी जरूर कीजेगा झाल के लिए अपना सा इन्खलाब